गुड मॉर्निंग एवरीवन तो डिफरेंशिएशन चल रहा था हमने। डिफरेंशिएशन में आज हम करने वाले हैं इनवर्स फ़ंक्शन का डिफरेंशिएशन किसी भी फ़ंक्शन के इनवर्स फ़ंक्शन का डिफरेंशिएशन ठीक है? और इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फ़ंक्शन का डिफरेंशिएशन भी करने वाले हैं। तो दोनों पार्ट आज हम लोग करेंगे। देखो इनवर्स फ़ंक्शन क्या होता है सबसे पहले तो ये समझना है। करी बेटा पूरी बुक मतलब बुक कर रहे हो? ओके तो ठीक है, आज मैं और कराऊँगा तो आज के बाद में फिर you would be free to complete the whole book उसके बाद फिर हम लोग डिस्कस कर लेंगे। आज का पार्ट और कंप्लीट हो जाए अपना। देखो, क्या होता है? इनवर्स फ़ंक्शन के डिफरेंशिएशन का मतलब क्या होता है? सबसे पहले इनवर्स फ़ंक्शन का मतलब क्या होता है? जो हमने पहले सीखा हुआ है, उसको समझ लो। तो अगर इनवर्स फ़ंक्शन आपने पहले नहीं भी किया हुआ है बेटा I am not sure अब Mandar. Not booklet Sakshi I mean to say your HSC book उसमें से करने के लिए बोला था मैंने सबसे शुरू में, उसके बाद मैं बुकलेट करना। देखो, सबसे पहले हम समझते हैं इनवर्स फ़ंक्शन का मतलब क्या होता है। तो अगर इनवर्स फ़ंक्शन आपने नहीं भी पढ़ा हुआ है तो इनवर्स फ़ंक्शन अगर आपने नहीं भी पढ़ के रखा हुआ है तो भी एक बार यहाँ पे ध्यान से देना, देखना आपको समझ में आएगा। वैसे तो मैंने एक बेसिक आइडिया आपको इनवर्स फ़ंक्शन का जब फ़ंक्शन थोड़ा सा पढ़ाया था मैंने जब आपको दिया था, बट यहाँ पे हम देखते हैं इनवर्स फ़ंक्शन का मतलब क्या होता है। इनवर्स फ़ंक्शन का मतलब ये होता है, जैसे सपोज़ कोई एफ़ ऑफ़ एक्स एक फ़ंक्शन है, जैसे लॉग एक्स हो गया, लॉग एक्स बेसी, ठीक है, इसका इनवर्स फ़ंक्शन अगर आपको निकालना है तो हम क्या करते थे, हम करते थे y is equal to log x base e, e की power y is equal to x, और we can say x is equal to e की पावर y, कुछ इस टाइप से हम इसको लिखते थे। और ये जो फ़ंक्शन आता है आपके पास वो इनवर्स फ़ंक्शन आता है, किसका, एफ़ एक्स का। तो अगर मैं इसको फ़ंक्शन लिखूं कि मेरे को एफ़ इनवर्स ऑफ़ एक्स लिखना है, ठीक है, f inverse of x is a sign of inverse function of f of x, ठीक है। इसको कैसे लिखूँगा, तो मैं लिखूँगा e raise to the power x। क्यों मैंने x लिखा है y को x से इसीलिए मैंने रिप्लेस किया, क्योंकि जब भी आप कोई फ़ंक्शन लिखते हो तो वेरिएबल x में जनरली लिखते हो, तो इसीलिए आपने x लिखा हुआ है, ठीक है। या फिर आप इसको ऐसे बोल सकते हो कि g is inverse of G is inverse of function f, ठीक है, अगर g is inverse of function f x है तो I can write it like g of x as well. कुछ इस तरीके से हम इसको लिखते हैं। तो जैसे लॉगरिथमिक फंक्शन का इनवर्स फंक्शन e की पावर x होता है, e की पावर x का इनवर्स फंक्शन log x होता है, ठीक है। सिमिलरली मान लो अगर किसी दूसरे फंक्शन का आपको इनवर्स फंक्शन निकालना है, मान लो अगर मैंने देखा कि f x is equal to x square का इनवर्स फंक्शन निकालना, सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए इनवर्स फंक्शन जब भी पॉसिबल हो पाता है, इनवर्स फंक्शन जब भी पॉसिबल हो पाता है जब जो फंक्शन है वो one one on to, one one onto, ये हम लोगों ने किया था। इसको मैं अभी नहीं जाऊँगा डिटेल में, बट बस आप ये याद रखो कि फंक्शन बाइजेक्टिव हो, वन वन ऑन टू मतलब इंजेक्टिव और सर्जेक्टिव दोनों हो, मतलब बाइजेक्टिव हो तो उसका इनवर्स पॉसिबल हो पाता है। तो यहाँ पे जो फंक्शन की जो डोमेन होती है बेटा, वो डोमेन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है कि कहाँ से कहाँ तक आप कर रहे हो। तो अगर मैं positive real value to positive real value इसको लिख देता हूँ कि my input is also positive real values, output is also positive value, in that condition this function become one one. अब अगर आपको इसका इनवर्स फंक्शन निकालना है तो आप इसको लिखोगे y is equal to x square. आप क्या करोगे, x को y के टर्म में निकालोगे तो यहाँ पे root y equal to x, ideally यहाँ पे प्लस माइनस आना चाहिए बट प्लस माइनस नहीं आएगा क्योंकि positive to positive real value है, x भी पॉजिटिव रियल वैल्यू है, y भी पॉजिटिव रियल वैल्यू है, तो यहाँ माइनस लिख के कोई मतलब नहीं है। आइडियली यहाँ पे प्लस और माइनस दोनों आता अगर आप इस इक्वेशन के सॉल्यूशन देखोगे तो, बट माइनस आप निग्लेक्ट करोगे क्योंकि minus of root y will always be negative and x is definitely positive, तो दैट्स वाई आप इसको प्लस रूट वाई मान के ही चलोगे। तो आपके पास क्या आ गया, आपके पास आ गया x is equal to root y. अभी x is equal to root y अगर आ गया तो अगर आपसे पूछेंगे कि f इनवर्स x क्या होगा या फंक्शन g of x क्या होगा, मतलब g is inverse of x, तो आप बोलोगे रूट ऑफ x होगा। अब यहाँ पे variable if you want to choose y you can write y here, if you want to choose a you can choose a here, ठीक है। तो this is how we find out the inverse of a function, ठीक है। अब कभी-कभी क्वेश्चन आपके पास ये आता है, मैं पहले आपको क्वेश्चन बताता हूँ, उसके बाद में मैं आपको कॉन्सेप्ट बताऊँगा कि उसको अप्लाई हमको कैसे करना है, ठीक है। अब जैसे कि आपको कोई क्वेश्चन दिया, F of x एक फ़ंक्शन है। लॉग एक्स ही ले लेता हूँ सिंपल एग्जांपल ही ले लेता हूँ। Log x base e l n x हाँ इसको कॉपी कर लो बेटा, कर लो। इस पे तो कुछ नहीं। इसको कॉपी कर लो इनवर्स फ़ंक्शन निकाल तो रहे कम से कम एटलीस्ट हमको पता रहे। कर लो कॉपी हाँ if the function is bijective then only we can find out the inverse of a, the function. हम्म मैं एक बार और एक्सप्लेन करता हूँ। F x equal to log x base e है तो एफ़ एक्स को हम y पुट कर दिया, y is equal to log x base e कर दिया। अब क्या किया हमने, x को e raise to the power y लिख सकते हैं, लॉग की प्रॉपर्टी होती है, लॉग को रिमूव करोगे तो e raise to the power opposite आ जाता है, जो भी अपोजिट में लिखा हुआ रहता है। तो x इक्वल टू ई की पावर y आ गया, x इक्वल टू ई की पावर y हो गया, दोनों सेम है। अब जब आपको इनवर्स लिखना है, किसका, एफ़ एक्स का लिखना है, तो कभी भी अगर आपको इनवर्स लिखना है तो ये प्रोसेस होती है कि find x in terms of y। जैसे x को मैंने यहाँ y के टर्म में निकाला, यहाँ भी मैंने वही लिखा, y equal to x square लिखा, x को y के टर्म में मैंने निकाला, x को y के टर्म में निकालने के बाद में जो एक्सप्रेशन आपके पास बचता है y के अंदर, x को y के टर्म में निकालने के बाद में जो y के अंदर एक्सप्रेशन बचता है, that is the inverse function. तो ये वाला इनवर्स फ़ंक्शन आ रहा है। अब अगर आप वेरिएबल x यूज़ कर रहे हो, जैसे f इनवर्स x लिख रहे हो या g of x लिख रहे हो, तो वेरिएबल x यूज़ कर रहे हो तो y की जगह आपको x पुट कर देना। सिमिलरली यहाँ पे भी ये फ़ंक्शन आ गया, अब आप वेरिएबल x यूज़ कर रहे हो तो यहाँ पे रूट x लिख देना। This how we find out inverse of a function. ठीक है, अब ये एग्जांपल पे वापस आते हैं। F x is equal to log x base e and suppose g is inverse of inverse of f of x, then find g dash of 2 suppose. ठीक है, अगर आपको ये g डैश ऑफ 2 निकालना है तो आप आइडियली इसको कैसे प्रोसीड करोगे? इसको करोगे कि y is equal to log x base e है, e raised to the power y is equal to x आ गया, x is equal to e की पावर y आ गया, g इनवर्स फंक्शन है तो gx is equal to e की पावर x आ गया, राइट। ये तो हम लोगों ने किया ही किया। अब अगर आप इसको डिफ्रेंशिएट करोगे तो g डैश ऑफ x कितना आ जाएगा, e की पावर x आ जाएगा, e की पावर x का डिफ्रेंशिएशन e की पावर x। वो g डैश ऑफ 2 अगर आपको निकालना है तो आप e की पावर 2 निकाल के आंसर मुझे दे दोगे। ठीक है, ये अपना एक नॉर्मल मेथड हो गया। आगे से अब हम कैसे सॉल्व करेंगे, आगे से हम सॉल्व करेंगे। रिया बेटा आपको कुछ डाउट है क्या? क्योंकि आपके नेम से आप तो हो ही हो, खैर एक और भी कोई बंदा है तो थोड़ा ज़्यादा परेशान कर रहा है। हाँ वो उसको मैंने निकाल दिया है, क्या मैं समझ गया था, वो बार बार रेज हैंड कर रहा था, कुछ कुछ लिख रहा था, तो मैंने उसको निकाल दिया। चलो ठीक है, आगे बढ़ते हैं। इसको निकालने के लिए अब हम आगे से क्या करेंगे, तो आगे से एक रिलेशन है वो आपको याद रखना है। G dash of f of x is equal to one upon में, ठीक है, तो g dash of f of x is equal to कितना होगा, वन अपॉन में एफ डैश ऑफ एक्स होगा। इसको कैसे हम अप्लाई करेंगे, where g is inverse of, हाँ दिस इज अ फॉर्मूला, इसका एप्लीकेशन मैं आपको सिखाऊँगा और आगे से हम ऐसे ही सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले एप्लीकेशन सिखा देता हूँ मैं आपको कैसे सॉल्व करना। G is inverse of f of x, ठीक है, अब आपको जो वैल्यू निकालनी है वो निकालनी है जी डैश ऑफ टू की वैल्यू, ठीक है। आपको निकालनी है जी डैश ऑफ टू की वैल्यू, ठीक है। अब जी डैश ऑफ टू अगर आप इसको कंपेयर करोगे बेटा, किसको, इसको कंपेयर करोगे तो एफ एक्स की जगह क्या लिखा हुआ है जरा बताओ मुझे। एफ एक्स की जगह क्या लिखा हुआ है बेटा, टू लिखा हुआ है, करेक्ट। एफ एक्स की जगह टू लिखा हुआ है, तो एफ एक्स की वैल्यू अगर मैं टू मान लेता हूं तो मैं यहाँ पे बोल सकता हूं देयरफॉर एफ ऑफ एक्स मेरे पास कितना आ गया, टू आ गया। अभी एफ ऑफ एक्स टू आ गया तो एक्स कितना आएगा, तो एक्स कितना आएगा ये मैं निकालूंगा। कैसे निकालूंगा, एफ ऑफ एक्स की value log x base e होती है, तो therefore log x base e की वैल्यू कितनी आ गई भाई, टू आ गई। और इसका मतलब क्या हो गया, एक्स इक्वल टू कितना आ गया होगा, e raise to the power two आ गया होगा। समझ में आ रहा है? मतलब सिंपल फंडा ये है कि एफ एक्स अगर टू है तो एक्स कितना होगा वो हमने निकाल लिया, ठीक है। अब अगर मैं यही वाला फॉर्मूला यहाँ पे लगाता हूं, ध्यान देना, यही वाला फॉर्मूला अगर मैं लगाता हूं तो जी डैश अगर एफ एक्स की वैल्यू मेरे पास टू हो गई है, क्या हो गई है, एफ एक्स की वैल्यू टू हो गई है, तो वन अपॉन में एफ डैश ऑफ, यहाँ पे क्या लिख दूं, एक्स की जगह ई स्क्वायर लिख दूं, ई स्क्वायर लिख दूं, ये समझ में आ रहा है, एक्स की जगह मैंने कितना निकाल लिया, ई स्क्वायर निकाल लिया, राइट। तो मैंने ई स्क्वायर लिख दिया, ठीक है, इतना समझो सबसे पहले। अब f dash of e square अगर आपको निकालना है, अब आप कोई से, कोई आपसे पूछ रहा है कि f dash of e square कितना होगा, तो ये तो आप डायरेक्टली निकाल सकते हो ना, क्योंकि आपको पता है कि एफ एक्स कितना है आपके पास, एफ एक्स है log x base e L N x है, इसको डिफ्रेंशिएट करोगे तो एफ डैश ऑफ एक्स कितना आ जाएगा, वन अपॉन में एक्स आ जाएगा, राइट। तो f dash of e square कितना आ जाएगा, वन अपॉन में ई स्क्वायर आ जाएगा डायरेक्ट। तो फिर इसमें जब आप रिप्लेस करोगे तो वन अपॉन में वन अपॉन में ई स्क्वायर से रिप्लेस करोगे, करेक्ट। वन अपॉन में f dash of e square की वैल्यू कितनी आ गई, वन अपॉन में ई स्क्वायर रिप्लेस करोगे तो आपका आंसर कितना आ जाएगा, e square. So g dash of two आपके पास कितना आ गया, e square. This is how we solve with the help of this concept. आगे जब आप देखोगे, आगे जब आप देखोगे ई स्क्वायर तो constant, differentiation at the value two must be equal to what, e square ही आने वाला है। यहाँ पे भी आपने ई स्क्वायर निकाला, यहाँ भी फंडे दोनों के अलग है। ये एकदम आपकी जेन्युइन मेथड है कि जैसे आप निकालते हो इनवर्स और इनवर्स एक फंक्शन ही होता है, तो आपने वो इनवर्स फंक्शन निकाल के ही उसका डिफरेंशिएशन निकाला, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आई। यहाँ पे आपके पास एक रिलेशन आती है, रिलेशन का प्रूफ मैंने अभी तक आपको बताया नहीं है, ये रिलेशन की हेल्प से मैंने यहाँ पे निकाला, ठीक है। एक बार मैं और एक्सप्लेन करूंगा।
ठीक है, एक बार और एक्सप्लेन कर रहा हूँ, ध्यान देना। ये वाला सबको समझ में आ गया स्टैंडर्ड वे ऑफ़ सॉल्विंग कोई भी क्वेश्चन है जिसका इनवर्स फ़ंक्शन आप आराम से निकाल सकते हो। आपने इनवर्स फ़ंक्शन निकाला डिफरेंशिएट किया, x equal to two put किया, e की पावर टू आ गया। ये एक अलग अप्रोच हो गई। ये जो दूसरी अप्रोच मैंने यहाँ पे ली है, ये जी डैश ऑफ़ टू निकाल रहा है और उसके लिए मैंने एक रिलेशन जो नोन है हमको कि g dash of f of x equal to one upon में एफ़ डैश एक्स होना है। कहाँ से आई है इसके बारे में बात नहीं कर रहा हूँ, इसको अप्लाई कैसे करना है उसके बारे में बात कर रहा हूँ अभी, ठीक है। जो g dash of f of x equal to one by f dash x होता है, where g is inverse of f x. G क्या होता है? एफ़ एक्स का इनवर्स होता है। अब जी एफ़ एक्स का इनवर्स आपको यहाँ देके रखा हुआ है, वो जी डैश ऑफ़ टू आपको निकालना है। तो जी डैश ऑफ़ टू निकालना है, अगर आप इससे रिलेट करोगे बेटा, किससे रिलेट करोगे? इससे रिलेट करोगे तो एफ़ एक्स की जगह क्या लिखा हुआ है मैंने? टू। एफ़ एक्स की जगह टू लिखा हुआ है। तो g dash of two equal to one upon में एफ़ डैश ऑफ़ एक्स आना है, तो मेरी ड्यूटी क्या है कि भाई जब एफ़ एक्स टू है तो एक्स कितना है वो निकालना है, क्योंकि यहाँ पे एक्स लिखा हुआ आएगा मेरे पास, यहाँ पे एक्स लिखा हुआ है मेरे पास। तो, तो मेरा काम यह है कि अगर एफ़ एक्स टू है तो एक्स कितना होगा, तो एफ़ एक्स मेरे पास टू है तो एक्स कितना होगा ये मुझे आइडेंटिफाई करना है। एफ़ एक्स फ़ंक्शन खुद क्या है? तो एफ़ एक्स खुद फ़ंक्शन एल एन एक्स है, लॉग एक्स बेस ई। तो लॉग एक्स बेस ई की वैल्यू अगर मैंने टू ले ली है तो भाई किस एक्स के लिए लिए? तो अब इस इक्वेशन को सॉल्व करूँगा तो x equal to e square मेरे पास आएगा। तो अगर एफ़ एक्स टू है तो एक्स कितना था हमारा क्वेश्चन था, तो हमको x equal to e square लेना है, ठीक है। अब x equal to e square लेना है तो यही रिलेशन मैंने जी डैश ऑफ़ टू जब लिखा तो एफ़ एक्स की जगह टू लिखा, तो एफ़ एक्स की जगह टू लिखा तो एक्स की जगह ई स्क्वायर आया, तो एक्स की जगह ई स्क्वायर आया तो वन अपॉन में f dash of e square आया, ठीक है। अब ये रिलेशन जब आपके पास आ गई, हाँ you can solve in this method as well, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो f dash of e square अब आपको निकालना है, this is a rule बेटा, दिस इज़ अ फॉर्मूला. अब f dash of e square निकालना है तो एफ़ डैश एक्स की वैल्यू आपको एफ़ एक्स की वैल्यू पता है, एल एन एक्स से डिफरेंशिएट करोगे वन बाय एक्स आएगा, f dash e square x की जगह ई स्क्वायर पुट करोगे वन बाई ई स्क्वायर आएगा। तो f dash of e square is one by e square, मैंने यहाँ से रिप्लेस कर दिया, वन बाई ई स्क्वायर इसको ऊपर ले जाऊँगा तो ई स्क्वायर आ जाएगा, यहाँ से भी वही आंसर। तो this is a formula which you need to remember. आगे से कभी भी इनवर्स फ़ंक्शन का डिफरेंशिएशन पूछता है तो जनरली वो इसी मेथड से सॉल्व करता हुआ रहता है। इसको आपको याद रखना है, एक दो क्वेश्चन मैं और कराऊँगा आपको, ठीक है। इसको नोट कर लो दोनों मेथड, मेथड वन भी नोट कर लो जो लॉजिक से है पूरे इनवर्स फ़ंक्शन की, और मेथड सेकंड जो है इस फॉर्मूले से मैंने निकाली।
हाँ ये कैसे आया तो बेटा f x equal to two है ना, f x is equal to two है ना बेटा, तो एक्स एफ एक्स क्या है, f x log x base e है ना, तो log x base e equal to two है, तो एक्स कितना होगा, e raise to the power two ही होगा ना लॉग की प्रॉपर्टी। हाँ वो फॉर्मूले के डेरिवेशन में अभी नहीं, सबसे पहले प्रैक्टिस करो बेटा, डेरिवेशन इज नॉट इंपॉर्टेंट। एक और क्वेश्चन मैं आपको देता हूँ, f x is equal to suppose आपने ले लिया इस बार e raise to the power x, find f inverse of, इस तरीके से रिप्रेजेंट भी कभी-कभी आता है। एफ इनवर्स टू का डिफरेंशिएशन निकालना है एट एक्स, या इसको इस तरीके से मत लिखो आप, इसको और इस तरीके से लिखो प्रोफेशनल वे में। F inverse of f inverse का डिफरेंशिएशन एट टू, इसका मतलब क्या हो गया, इसका मतलब मैं आपको एक बार और बता रहा हूँ, इसका मतलब क्या हो गया कि suppose g of x is inverse of inverse of f of x, then this is is g dash of 2, बस और कुछ नहीं। एफ इनवर्स का रिप्रेजेंटेशन होता है, डैश का मतलब तो डिफरेंशिएशन होता है। इस क्वेश्चन को आप नई वाली मेथड जो मैंने आपको बताई है उससे सॉल्व करके देखना, इनवर्स फंक्शन निकाल के मत करना, मैं क्रॉस वेरीफाई जरूर कर लेना। G dash of f of x is equal to one upon में इससे करके देखना आप इसको, इस वाले लॉजिक से।
वन बाई टू आ रहा है क्या? हाँ हो सकता है वन बाई टू, बिल्कुल ठीक है बेटा। तो अब हम क्या करेंगे, हमको निकालना है जी डैश ऑफ टू निकालना है बेटा, ठीक है। तो हमको जी डैश ऑफ टू निकालना है, तो जी dash of two one upon में F dash of what, what होने वाला है, यहाँ हमको नहीं पता है, यहाँ पे क्या आने वाला है हमको नहीं पता है, क्योंकि हमको अगर f x is equal to two देके रखा है, जैसे एफ एक्स अगर टू है मेरे पास तो एक्स कितना होगा मेरे को निकालना पड़ेगा। तो f x equal to two मेरे पास है और एफ एक्स मेरे पास क्या है, फंक्शन ई की पावर एक्स है, ई की power x equal to two है, तो एक्स कितना होगा जरा बताओ मुझे, एक्स कितना होगा? आप लॉग लेना पड़ेगा आपको, लॉग बेस ही लेना पड़ेगी एक्स निकालने के लिए, राइट, एल एन ऑफ टू, तो एक्स इज इक्वल टू कितना होगा, एल एन ऑफ टू होगा। तो मैं ये रिलेशन लिख सकता हूं कि जी डैश ऑफ टू जो होगा वो होगा वन अपॉन में f dash of L N of two. अब f dash of L N of two क्या आएगा, ये एक दुनिया अलग हो गई, क्योंकि मेरे पास एफ एक्स एक फंक्शन है जो कि ई की पावर एक्स है, तो एफ डैश ऑफ एक्स मेरे पास कितना आ जाएगा दोस्तों, ई की पावर एक्स ही आ जाएगा, और f dash of L N of two कितना आ जाएगा, e raise to the power L N two आ जाएगा। और e raise to the power L N two की वैल्यू आपको पता है टू आती है लॉग की प्रॉपर्टी से, ठीक है। तो गया बिल्कुल सही आंसर आपका वन अपॉन में टू आंसर आ जाएगा। अगर इसको आप इस तरीके से नहीं करते, मान लो इसको आप लॉन्ग मेथड से भी करते, तो आप क्या करते हैं, मैं यहाँ पे वो वाली मेथड भी लिख देता हूँ इनवर्स फंक्शन निकालने के लिए, ताकि आपको इनवर्स फंक्शन भी निकालना आए। तो y is equal to e की power x, now your duty is to convert x in terms of y। तो ये कितना आ जाएगा, लॉग लोगे आप तो log y base c is equal to x आ गया, राइट। तो x कितना आ जाएगा आपके पास, यहाँ पे लिख देता हूँ, x is equal to कितना आ जाएगा, log y base e, तो जी ऑफ़ एक्स कितना आ जाएगा आपके पास? लॉग एक्स बेस ई, ये इनवर्स फ़ंक्शन आ जाएगा। डिफ्रेंशिएट करोगे तो कितना आ जाएगा? वन अपॉन में एक्स आ जाएगा। एक्स की वैल्यू कितनी है भाई? जी डैश टू निकालना है तो जी डैश टू निकालोगे तो कितना आ जाएगा? वन बाय टू आ जाएगा। वही आपने यहाँ पे भी वन बाई टू निकाल के रखा हुआ। ये आपका स्टैंडर्ड मेथड हो गया। बट क्या होता है, ये फ़ंक्शन इजी है जो मैंने दिया है, जिनके इनवर्स फ़ंक्शन निकालना इजी है। देयर आर क्वेश्चंस जिनके अंदर क्या होता है, इनवर्स फ़ंक्शन निकालना डिफ़िकल्ट हो जाता है। अभी इनवर्स फ़ंक्शन निकालना आपके लिए डिफ़िकल्ट हो गया है, तो आपको अगर मैंने कुछ इस टाइप से इनवर्स फ़ंक्शन का डिफरेंशिएशन पूछा है तो आपको इसी मेथड से निकालना पड़ेगा। जैसे अब आगे का एक एग्जांपल मैं आपको दे रहा हूँ। How is f x equal to two बेटा ये तो माना है ना हमको जी डैश टू निकालना है। देख ये एफ़ एक्स है, यहाँ पे तूने जी डैश टू पुट किया तो एफ़ एक्स को कितना लिया? टू माना ना तूने, तो एफ़ एक्स टू माना तो एक्स कितना आया? वही तो निकाला है तूने। देखो जी डैश टू निकालना है राइट, वो जी डैश एफ़ एक्स के लिए तेरे पास फॉर्मूला है, तो एफ़ एक्स को तू टू से रिलेट करके निकालेगा, बस और कुछ नहीं, ठीक है। एक एग्जाम्पल और दे रहा हूँ, ये क्वेश्चन डायरेक्टली पूछे जाते हैं इसीलिए इतना एम्फेसिस भी दे रहा हूँ मैं आपको। F x is equal to x raise to the power five plus two x minus three, and what you need to find out is f inverse dash of minus three. ये आपको निकाल के देना है मुझे। अब जैसे इस फ़ंक्शन में आप इनवर्स निकालने जाओगे तो बहुत प्रॉब्लम्स आएगी, आप इनवर्स एक्चुअल नहीं निकाल पाओगे, तो आपको जो फंडा है उससे यूज करना पड़ेगा। X raise to the power, सही है हृदय आपका answer one by two, power five है बेटा ये।
अब देखो, आपके पास फंडा जो है वो ये है कि अगर जी इनवर्स फ़ंक्शन है तो g dash of f of x ये होता है, ये आपको पता है। आपको निकालना है g dash of minus three तो वन अपॉन में एफ़ डैश क्या आएगा आपको नहीं पता, एक्स की वैल्यू क्या आएगी नहीं पता, इक्वेट कर देते हैं। अब क्योंकि f x is equal to minus three आ गया है, कहाँ से रिलेट किया भाई, ये रिलेशन लेके आए हैं, एफ एक्स माइनस थ्री होना चाहिए, एफ एक्स खुद फंक्शन ये है, सो देयरफॉर एक्स की पावर फाइव माइनस थ्री से माइनस थ्री कैंसिल हुआ, एक्स की power five plus two x is equal to zero हुआ। After taking common x, x की power four plus two equal to zero, आपको समझ में आ रहा होगा कि एक्स इक्वल टू जीरो ही आएगा यहाँ पे। एक्स की पावर फोर प्लस टू तो जीरो हो ही नहीं सकता क्योंकि एक्स की पावर फोर माइनस टू आ जाएगा, जो कि पॉसिबल नहीं है रियल नंबर के लिए, ठीक है। तो एक्स इक्वल टू जीरो आ गया। तो अब मतलब क्या है, मेरे को क्या निकालना है यहाँ, जब मैंने एफ एक्स माइनस थ्री लिया तो ये जीरो आ गया, तो एफ डैश ऑफ जीरो निकालना है आपको, ठीक है। अब एफ डैश ऑफ जीरो निकालने के लिए आप क्या करोगे, सिंपल है, इसको डिफ्रेंशिएट करोगे और एफ डैश ऑफ जीरो निकालोगे तो कितना आ जाएगा भाई साहब, जीरो प्लस टू, तो आपका आंसर कितना आना चाहिए, therefore f inverse of dash of minus three is equal to one by, this is how you find out. अभी आया समझ में उसका इंपॉर्टेंस। तो शुरू वाले एग्जांपल मैंने इजी लिए थे, उनका इनवर्स आप निकाल, at least you should be able to relate it, जब भी आप याद रख पाओगे, नहीं तो याद ही नहीं रख पाते हो। हाँ मैं देता हूँ एक एग्जाम्पल, इसी को आप क्या लिख सकते हो ना, इसी को आप लिख सकते हो जी डैश ऑफ वाई है, इसको ऐसे भी लिख सकते हैं एफ एक्स को, सॉरी हाँ एक सेकेंड रुको, इनवर्स फंक्शन इसका निकालने में लग जाएगी बेटा, जब भी तो मेथड डेवलप करिए, अगर इनवर्स निकाल पाते हैं हमेशा तो अपन को ये मेथड ही डेवलप करने की जरूरत है ना। इसको इस तरीके से भी लिखेंगे अपन, ठीक है। चलो एक और क्वेश्चन करो।
एक फ़ंक्शन है f x equal to x plus sine x plus e की power x then find right Devika, सही आंसर है बेटा आपका। राइट साकेत, ईशान एकदम सही परफेक्ट नहीं बेटा, क्षितिज गलत है आपका। राजदीप आपका भी गलत है बेटा। मंदार सही है, तन्मय सही है। अब देखो, इसमें वही फंडा है। G dash of f of x ठीक है। अब जब आपको निकालना है जी डैश ऑफ़ वन तो आप क्या करोगे? वन अपॉन में एफ़ डैश ऑफ़ समथिंग निकालना पड़ेगा that something you don't know कि समथिंग क्या आने वाला है। तो भाई अगर मैं एफ़ एक्स को यहाँ पे वन ले लेता हूँ, कि एफ़ एक्स जो है मेरे पास एफ़ एक्स की वैल्यू आ गई मेरे पास वन और एफ़ एक्स मेरे पास है x plus sine x plus e की power x is equal to one. तो ये अब या तो आप बाय ऑब्जर्वेशन करो या तो मैथ्स का नॉलेज लो कि x इक्वल टू ज़ीरो आने वाला है बेटा। अब x इक्वल टू ज़ीरो आने वाला है क्योंकि x इक्वल टू ज़ीरो पे ये ज़ीरो आने वाला है, ज़ीरो पे ये भी ज़ीरो आने वाला है और ये e की पावर ज़ीरो मतलब वन आने वाला है। तो ये x इक्वल टू ज़ीरो पे वन आना, अब ये आप बोलोगे कि sir x equal to zero ही क्यों आएगा, x इक्वल टू ज़ीरो के अलावा कुछ पॉसिबल नहीं है क्या? आपका क्वेश्चन ये हो सकता है कि सर ठीक है x इक्वल टू ज़ीरो पे आपने मैनुअली चेक कर लिया, क्या x इक्वल टू ज़ीरो के अलावा कोई x की ऐसी वैल्यू नहीं हो सकती है क्या जिसके लिए ये आए? वैसे तो नहीं हो सकती है आइडियली, क्योंकि फ़ंक्शन वन वन बाइजेक्टिव मतलब बाइजेक्टिव होना चाहिए, तो एक से ज्यादा वैल्यूज तो आनी नहीं चाहिए। हाँ, इसमें गेस करके ही निकाला मैंने, गेस करके ही निकाला बेटा। एंड इनफैक्ट अगर गेस नहीं करना है तो मैं आपको एक थॉट देता हूं, ये फ़ंक्शन मान लो है, इस फ़ंक्शन को अगर आप डिफ्रेंशिएट करोगे मतलब एफ़ डैश एक्स निकालोगे तो एफ़ डैश एक्स कितना निकलेगा बेटा? One plus cos x plus e की पावर एक्स। अब आप थोड़ा सा देखोगे, अब अगर आप थोड़ा सा ध्यान दोगे तो यहाँ पे ये चीज ऑब्जर्व करोगे कि जो वन प्लस कॉस एक्स है ये हमेशा ज़ीरो से बड़ा होने वाला है, क्योंकि कॉस एक्स माइनस वन से प्लस वन के बीच में वन से ऐड करोगे तो ज़ीरो से बड़ा होने वाला है और ये भी ज़ीरो से बड़ा होने वाला है, तो this must always be greater than zero. आ रहा है क्या समझ में? अब ये ग्रेटर देन ज़ीरो आ गया मतलब therefore f x is strictly increasing आ गया। अब एफ़ एक्स जब स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग आ गया तो फ़ंक्शन वन वन तो हो ही गया, जो दिक्कत आपकी आती थी। अब आप जज करोगे कि अराउंड वैल्यू कितनी आनी चाहिए। अब आपको कितनी चाहिए? वन चाहिए। तो अगर जैसे कि आप एफ़ ऑफ़ वन निकालोगे, मान लो एफ़ ऑफ़ वन निकालते तो एफ़ ऑफ़ वन की value one plus sine one radian plus e की पावर वन आएगी, तो डेफिनेटली वैल्यू जो है वो वन से बड़ी आई है। तो मतलब वन से छोटा इनपुट डालना पड़ेगा, तो एक जज करके आप निकाल सकते हो कि ठीक है ज़ीरो पे वैल्यू वन आ गई, एक ही बार आने वाली है, वो प्रॉब्लम सॉर्ट आउट कर देगा मैथ्स कैलकुलस, वो प्रॉब्लम सॉर्ट आउट कर देगा। तो अब मैं क्वेश्चन पे आता हूँ, g dash of one is f dash of zero, बस खत्म है। अब तो क्या, एफ़ डैश आप यहाँ पे निकाल ही चुके हो, यहीं पे डायरेक्ट निकाल लेता हूँ मैं f dash of zero, one plus One plus one plus one three आएगा भाई। तो आपका आंसर कितना आ जाएगा? Yes Riya, you are correct. चलो बढ़ते हैं आगे। Final answer is one by three बेटा। अब इसका इनवर्स फंक्शन निकालोगे तो आप कैसे निकालोगे, मतलब बहुत दिक्कत है, एक्स भी है, मतलब आप समझ रहे हो तीन फंक्शन इन्वॉल्व है इसके अंदर, ट्रिग्नोमेट्री, एक्सपोनेंशियल और एल्जेब्रिक। ठीक है, बढ़ूं आगे। सेकंड लास्ट स्लाइड देख लो बेटा, ये रहो। इसके पहले वाला क्वेश्चन ये वाला है बेटा। Thank you. ठीक, अब देखो यही रिलेशन जो होती है इसको हम क्या लिख सकते हैं। देखो ओवरऑल क्या होता है, जब आपने इनवर्स किसी फंक्शन का निकाला, आपने इनवर्स किसी फंक्शन का निकाला, x in terms of y निकाला आपने, x in terms of आपने y निकाला, ठीक है। अब यही रिलेशन जो होती है, यही रिलेशन कन्वर्ट हो जाती है आपकी dy by dx is equal to 1 by dx by dy में, और you can say that dx by dy is equal to 1 upon में dy by dx में कन्वर्ट हो जाती है। ये चीज भी आपको ध्यान रख, मैं इसका प्रूफ अभी नहीं करा रहा बेटा, मैं करा ही नहीं रहा एक्चुअली, क्योंकि आप और कंफ्यूज हो गए। इसका प्रूफ जो आएगा वो आएगा आपका जो फर्स्ट प्रिंसिपल का लॉ होता है, जो डिफरेंशिएशन का फर्स्ट लॉ होता है, उसकी, उससे आता है, तो मैं घुस नहीं रहा हूँ, आपको बस एप्लीकेशन मुझे सिखाना था जो मैंने सिखा दिया। ये जो है, ये एक नई चीज हम लोग पढ़ रहे हैं कि dy by D x जो होगा वो वन अपॉन में d x by d y के बराबर होगा, वो d x by d y होगा, सेम ही रिलेशन है ये दोनों, वन अपॉन में d y by d x के बराबर होगा। एक एग्जाम्पल मैं लेता हूँ, आपको क्लियर हो जाएगा। हाँ, ये तो अपन को पता है ना, g of f of x जो होगा वो तो एक्स ही होता है। हाँ, इधर से भी प्रूव कर सकते हैं, राइट, डायरेक्टली इधर से भी प्रूफ हो सकता है, करेक्ट। चलो ठीक है, जैसे कि अगर मैंने एग्जांपल लिया, कोई एफ एक्स अगर लिया, मान लो मैं वापस ई की पावर एक्स का ही एग्जांपल लेता हूँ, राइट, तो y इक्वल टू ई की पावर एक्स लिया, d y by d x कितना होगा, ई की पावर एक्स होगा, करेक्ट। और इसी को अगर आप y के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर दोगे, मतलब एक तो ये हो गया x के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएशन, तो इसको आप कुछ ऐसे लिख सकते हो चेन रूल से, और ये वन इक्वल टू ई की पावर एक्स, सो यहाँ से आप देखोगे d x by d y जो है वन अपॉन में ई की पावर एक्स होगा। तो आप देखोगे ये रिलेशन यहाँ पे भी, ये जो दोनों लिखा हुआ है इसमें भी होल्ड करती हुई रहेंगी। तो कहीं भी अगर इस टाइप का आ रहा है तो आप कंफ्यूज मत होना, you can write it in this way. अब इसमें एक और चीज है, ठीक है, मैं इससे बता देता हूं आपको। जैसे g of f of x equal to x होगा, if g is inverse of, इसको भी ध्यान रखना, इस पे भी क्वेश्चन आते हैं। अगर जी इनवर्स का एफ ऑफ एक्स होता है, मतलब g is inverse of function f x, then g of f of x जो कंपोजिट फंक्शन होता है वो एक्स के बराबर होता है। अब इसको जब आप डिफ्रेंशिएट करोगे, डी बाई डी एक्स करोगे, एक्स के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करोगे, तो ये आ जाएगा वन, और इसमें चेन रूल लगाओगे तो इसको एफ एक्स के रेस्पेक्ट में पहले डिफ्रेंशिएट कर देते हैं हम लोग। कुछ इस तरीके से चेन रूल कर सकते हो, जो ये डायरेक्टली बोल देगा g dash of f of x आ जाएगा और ये एफ डैश ऑफ एक्स आ जाएगा। तो ये रिलेशन यहाँ से आप उसको निकाल भी सकते हो, फर्स्ट प्रिंसिपल से भी निकाल सकते हो, यहाँ से निकालना ज्यादा सही है। मतलब ओवरऑल वही आ गया जो हमने किया था, g dash of f of x is equal to one by f dash of x. ठीक, इसके साथ में एक और चीज नोट करना, f of g of x भी कितना होगा, एक्स ही होगा। हाँ, ये वाला एग्जाम्पल मैं वापस एक्सप्लेन कर देता हूँ। तो g of f of x भी एक्स होगा और f of g of x भी एक्स होगा, अगर एफ जी का इनवर्स या जी एफ का इनवर्स है, वाइस वर्सा, कुछ भी हो सकता है दोनों। हाँ, ये लिखना है बेटा। हाँ, this is g of f of x equal to x, this is f of g of x equal to x. इसको यहाँ से कैंसिल करके यहाँ पे लिखता हूँ, f of g of x is equal to, ये लिखा है मैंने। अगर एफ ऑफ जी एक दूसरे के इनवर्स फंक्शन है तो ये रिलेशन होल्ड करेगी हमेशा। इस रिलेशन की हेल्प से हमने जो g dash f f of g dash of f of x equal to one upon में एफ डैश एक्स है उसको प्रूव किया है सेकंड राइट हैंड साइड। एक क्वेश्चन कराऊँगा इस पे से, ताकि ये कभी आपको आप, आपको आए भी जी और एफ अगर इनवर्स फंक्शन है एक दूसरे के, तो ऐसे क्वेश्चंस भी आते हैं, वो क्वेश्चन कराऊँगा तो आपको और इसकी क्लैरिटी आ जाएगी। देखो, suppose g is inverse of inverse of f of x and f dash of x is equal to 1 upon में x, 1 upon में 1 plus x की power 5, 1 divided by 1 plus x की power 5, then g dash of x is equal to, हाँ राइट, यस साक्षी, इसको लिख लो पहले, उसके बाद उस पर आता हूँ। Done. G is inverse of f of x and f dash of x is given to you. Then g dash x आपको निकालना है, और जो आपके ऑप्शंस हैं वो भी मैं लिख देता हूँ यहाँ पे। ये क्वेश्चन है, g is inverse of f of x and f dash of x is equal to this, then g dash of x equal to how much? तो इसमें आप क्या करो, आपको f डैश x गिवन है बेटा, तो what you can write it like g of, नहीं आपको गिवन है f डैश x, तो आप इसको लिखो f of g of x equal to कितना आना चाहिए? So therefore.
Am I audible now? Am I audible now? Okay okay fine. पता नहीं दो बार कनेक्शन लूज हुआ, मैंने ऐड किया वापस से लूज हुआ। तो आपको f of g of x equal to x पता है, अगर आप you will get into g dash of x, तो जी डैश ऑफ एक्स की वैल्यू जो आप निकालोगे वो वन अपॉन में f dash of g of x आ जाएगी। और f, f dash of x पता है तो सिर्फ एक्स की जगह आपको क्या लिखना है, जी एक्स लिखना है। तो one divided by one plus, sorry one divided by one divided by one plus g of x की power which is 1 plus g, this is your answer. Am I audible? कुछ इशू आ रहे हैं यार, इसीलिए दो बार डिस्कनेक्ट भी, पता नहीं यार। यार अभी हाँ बिल्कुल कर सकते हो तन्वी, उससे भी जा सकते हो आप। तो बस इसको डिफ्रेंशिएट किया और इसको रिप्लेस कर दिया और कुछ नहीं किया इस क्वेश्चन में। प्रीवियस पेज पे पहले क्वेश्चन लिख लो बेटा, कुछ डाउट तो नहीं है, मैं आगे बढ़ूं? हाँ लिख लो, उसके बाद में प्रीवियस पेज लिखने के बाद में आगे बढ़। अब इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री फ़ंक्शन के कुछ हम लोग डिफ्रेंशिएशन सीखेंगे, पूरा नहीं सीखेंगे बट एक पार्ट तो सीख लेंगे हम यहाँ पे। ये लिख लो। इसमें तो बेटा ये नोन है, अगर जी एफ़ का इनवर्स है एफ़ जी का इनवर्स है तो F g of equal to x होना है। उधर से शुभ करने में दिक्कत आएगी देखो, अगर तू करेगा तो। ये वाला क्वेश्चन का बोल रहा है निखिल? नहीं, f of g of x क्यों नहीं हो सकता? अगर एफ़ जी का इनवर्स है तो जी एफ़ का इनवर्स है ना बेटा। You can write it like g of f of x is equal to x, but it will not going to help you here because आपको f x आएगा, आपको g डैश x की वैल्यू निकालनी है यहाँ पे। So this will not going to help you, ये आपको हेल्प नहीं कर पाएगा, ये आपको हेल्प कर पाएगा, इसीलिए हमने ये लिखा।
हाँ यार, पता नहीं वॉइस में बहुत डिफिकल्टी आ रही है आज, समझ नहीं पड़ रहा मुझे कुछ। अब तक तो ठीक है, पहले लेक्चर में भी नहीं आई। They are not the same. हाँ दोनों की वैल्यू एक्स आएगी अगर एफ और जी एक दूसरे के इनवर्स हैं तो बेटा। साक्षी, एफ अगर जी का इनवर्स है तो जी एफ का इनवर्स है बेटा। एल एन एक्स का इनवर्स ई की पावर एक्स होता है, ई की पावर एक्स का इनवर्स एल एन एक्स होता है। देखो अगर आपको दिक्कत है तो अगर f of x, f of g of x निकालते हैं कितना आएगा? E raise to the power g x आएगा, e raise to the power l n x आएगा। ये एक्चुअली फंक्शन की प्रॉपर्टी है, ठीक है। अभी एक दूसरे के इनवर्स है। अभी वॉइस हो गई क्या सही या still it is cracking? Okay fine, ठीक है। तो अभी क्लियर हो गया आपको क्या? आप इन दोनों में से कुछ भी लिख दो यार, कौन सा हेल्पफुल है यहाँ पे। अगर आपको ये हेल्पफुल था तो मैंने, चलो अब आगे ट्रिगो पे थोड़ा सा जाता हूँ। देखो इनवर्स ट्रिगो, आपने इनवर्स फंक्शन पढ़े हैं, जैसे कि प्रीवियस वाला देख लो भाई, इसको देख लो, उसके बाद लिख लेंगे।
ठीक है, अब जैसे इनवर्स फंक्शन की बात करूँ, इनवर्स ट्रिगो की बात करूँ, तो अगर f x equal to sine of x है तो हम क्या करते हैं, y is equal to sine of x लेते हैं, x is equal to sine inverse of y लिख देते हैं। So x is equal to sine inverse y आ जाता है। एंड देयरफॉर अगर मेरे को ये एफ एक्स का इनवर्स फंक्शन निकालना है, MOD is not our, MOD का ही पार्ट है, इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री का डिफरेंशिएशन सिखा रहा हूँ बेटा, तो उसके लिए थोड़ा सा इनवर्स पढ़ा रहा हूँ आपको, ठीक है। तो एफ इनवर्स एक्स निकालूँगा तो साइन इनवर्स एक्स आएगा दोस्तों, आना चाहिए, इसमें किसी को कोई प्रॉब्लम? बट यहाँ पे एक थोड़ी सी दिक्कत होती है, वॉइस ब्रेक हो रही है क्या वापस से, या किसी पर्टिकुलर कोई दिक्कत आ रही? सबको आ रही? अरे यार ये तो दिक्कत आ रही है, समझ में नहीं आ रहा है कि समझ में आने लायक ब्रेक हो रही है। चलो ठीक है, ओके तो ठीक है, अगर अब दिक्कत आएगी तो फिर हम नेक्स्ट क्लास में ही पढ़ेंगे, ठीक है। चलो तो आगे बढ़ते हैं। ये फंडा होता है इनवर्स निकालने का, ये सिंपल फंडा होता है, बट हमारे साथ प्रॉब्लम ये होता है कि ये जो साइन एक्स जो होता है ना, ये sine x one one onto function नहीं होता है। Sine x is onto function, ये one one onto function नहीं होता। तो भाई जब one one onto function नहीं होता है तो इसका इनवर्स तो हम निकाल नहीं सकते। नहीं, आवाज कट रही है क्या बेटा? तो ठीक है, देखो तो अभी फिर आप ऐसा करो, इसको मैं नेक्स्ट क्लास में ही चालू करूँगा, एक्सेप्ट एक्सरसाइज सेकंड जो आपकी रहने वाली है उसमें इनवर्स वाले जो क्वेश्चन है, इनवर्स वाले जो क्वेश्चन है, इनवर्स ट्रिगो के जो डिफरेंशिएशन है, उसको छोड़ के आप पूरी आपकी बुक कर सकते हो बेटा, ठीक है।
तो आप उसके लिए प्रोसीड करना, सिर्फ़ इनवर्स ट्रिगो वाले छोड़ देना। अगर अब आवाज़ अच्छी आ रही है तो मैं क्लास ले लेता हूँ। हाँ H S C right exercise two के इनवर्स वाले छोड़ के बचे हुए सारे आप कर सकते हो। प्रोसीड करो, सॉल्यूशंस देखो। सॉल्यूशन आपको पूरी ऐप मिलेगी, ऐप को डाउनलोड करके आप पूरा सॉल्यूशन देख लेना। हाँ मैं क्लास ले रहा हूँ, वो तो बीच में वॉइस खत्म हो गई थी, इसीलिए मैं सोच रहा था, ठीक है, अगर अभी वॉइस क्लियर है तो मैं लूँगा। तो इसको छोड़ के आप सारा कर लो, ठीक है। अब देखो वापिस से मैं इधर आता हूँ। अब आपको ये पता है इनवर्स आपने थोड़ा बहुत तो ट्रिग्नोमेट्री में देखा ही था कि भाई अगर आपको वापस ब्रेक होने लग गई, अरे यार। <laughs> नहीं, इंटरनेट की स्पीड का इशू आया मेरे को ऐसा लग रहा है। अब देख लेते हैं, अगर अब भी वापस से थोड़ी देर में ब्रेक होगी तो फिर नेक्स्ट क्लास में ही करेंगे। अब आ रही है proper, it is okay now? ठीक है चलो, ठीक है, तो अभी कंटिन्यू कर लेते हैं। अब अगर ब्रेक हुई तो फिर अपन नेक्स्ट क्लास में करेंगे। आपको ये समझ में तो आ गया था, आ गया होगा कि अब आपको क्या करना है, प्रैक्टिस आपकी, और आप देखोगे तो क्वेश्चन आपको ठीक मिलेंगे आपकी एचएससी बुक में, इसीलिए मैंने आपको बोला है ये एचएससी बुक की, राइट। एक्सरसाइज टू के इनवर्स ट्रिगो के छोड़ के सारे no you can do it. अब देखो, अब देखो यहाँ पे आपने ये निकाल लिया, इनवर्स फ़ंक्शन भी निकाल लिया, चलेगा, बट मेरे साथ प्रॉब्लम ये है कि भाई साइन एक्स तो वन वन ऑन टू फ़ंक्शन होता ही नहीं है, तो मेरे को क्या करना पड़ेगा, वन वन ऑन टू नहीं होता है, I have to make it one one onto, I have to make it one one onto. अब कैसे करूँगा, वन वन ऑन टू बोलने के लिए आपको पता है एक output is corresponding to one input, तो मैं इसको साइन के लिए minus pi by two to pi by two domain लिख लेता हूँ, और इसकी जो रेंज है वन से प्लस वन लिख देता हूँ, ठीक है। अब अगर मैंने ये फ़ंक्शन बना दिया कि भाई इसके बीच में मैं साइन की बात कर आप बनाऊँगा तो माइनस पाई बाई टू से तक पाई बाई टू पे वन वैल्यू होती है, माइनस वन वैल्यू होती है। अब ये फ़ंक्शन स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग आ जाता है और स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग आता है डोमेन के अंदर वन वन ऑन टू बन जाता है, ठीक है। तो sine x is not one one onto in the whole domain, but अगर मैंने उसकी domain minus pi by two to pi by two कर दी, ये minus pi by two to pi by two कर फ़ंक्शन क्या आ जाएगा भाई, अब मेरे पास फ़ंक्शन जो है और ऑन टू भी आएगा माइनस वन से प्लस नो, तो in inverse of Sine x is possible. अब इसमें अगर पॉसिबल है है वो हमारे पास ये वाला होता है, ठीक है। तो इनपुट आउटपुट सेम ऐसे ही काम करेंगे, जैसे कि अगर मैं साइन एक्स फंक्शन रहता है, यहाँ पे ध्यान देना, एफ एक्स अगर इक्वल तो एक ये एफ एक्स की वैल्यू हो जाती है जीरो। बीच बीच में वॉइस क्रैक हो रही है क्या? तो छोड़ो यार, फिर अपन नहीं पढ़ेंगे, क्योंकि फिर नहीं समझ में आएगा तो पूरे इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री में दिक्कत आएगी। अगर इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री में नहीं, ठीक है, फिर अपन नेक्स्ट क्लास में ही करते हैं। आप अभी फिर ये कंप्लीट करो। And meanwhile start solving booklet, अगर आपके ये हो जाते हैं, जैसे कि बुक कंप्लीट हो रही है, start solving book, start solving booklet. हाँ, यूनिवर्सिटी को स्टार्ट करूँगा आफ्टर एचएससी बुक। एचएससी के बुक के बाद में बुकलेट चालू करना बेटा, ठीक है everyone. HSC text book complete करो, ट्वेल्थ का टेंशन दूर करो, महाराष्ट्र सीईटी के टेंशन दूर करो, उसके बाद जेईई मेंस की बात करेंगे, बुकलेट सॉल्व करेंगे, ठीक है।